हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी अच्छे ही होंगे। <clears throat> देखिए दोस्तों, आज जो है आप लोगों को एक न्यू वैकेंसी के बारे में बताने जा रहे हैं, जो आईटीआई स्टूडेंट के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी की बात है, जो northern coal field fields limited से वैकेंसी निकली है, जिसको हम एनसीएल बोलते हैं, कोल इंडिया जिसको कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, इसके बारे में आइए देखते हैं ये कहाँ से वैकेंसी निकली है, कब इसको भरना है, भरने का जो है स्टार्टिंग डेट, फॉर्म फिलअप करने का कब से है। ठीक है, आइए देखते हैं। रोजगार अधिसूचना जो है एनसीएल ऐसे भारतीय नागरिक से जो कि तालिका क से वर्णित पदों के अधिसूचित न्यूनतम एवं आवश्यक योग्यता रखते हों से सीधी भर्ती द्वारा अपनी मध्य मध्य प्रदेश के सिंगरौली जिले एवं उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में स्थित कोयला खदानों एवं अन्य प्रतिष्ठानों में अस्थायी नियुक्ति के लिए ऑनलाइन माध्यम से आवेदन आमंत्रित करती है। ठीक है दोस्तों, तो ये जो वैकेंसी है दोस्तों वह मध्य प्रदेश के सिंगरौली ज़िले में इसका प्लांट है और एमपी में जो पड़ता है और उत्तर प्रदेश के जो है सोनभद्र ज़िले में भी इसका प्लांट है। ठीक है, तो वहाँ के लिए यह आवेदन भर्ती प्रक्रिया निकाली गई है। ठीक है दोस्तों, इसके बारे में आइए देखते हैं। इसमें जो है डिप्लोमा धारकों के लिए भी वैकेंसी निकला है। ठीक है, तो आते हैं हम अपने जो है आईटीआई स्टूडेंट के लिए जो भर्ती है टेक्नीशियन के लिए। ठीक है, तो इसमें देखिए तकनीकी पद दिया है, उसके बाद जो है तीसरा जो है कॉलम से देखिए तकनीकी fitter. ठीक है दोस्तों, इसमें क्वालिफिकेशन योग्यता देख लीजिए। योग्यता जो है दोस्त दोस्तों इसमें जो मांगा है वो दसवीं पास होना चाहिए आपका, और fitter ट्रेड से आईटीआई किए हों, और इसमें आप एससीवीटी या एनसीवीटी दोनों दोस्तों इसमें मान्य है। एनसीएल ने अब की बार जो है चाहे एससीवीटी से कोई किया हो आईटीआई या एनसीवीटी से किया हो, दोनों सर्टिफिकेट मान्य होंगे। ठीक है, और वन ईयर का अप्रेंटिस मांगा है इसमें। ठीक है, इसी तरह दो तीन चार ट्रेड दिए हैं जिसमें वैकेंसी निकाली गई है, जैसे fitter, electrician, turner, machinist, welder. ठीक है दोस्तों, तो ये पांच पांच ट्रेड के लिए यह वैकेंसी निकली है। ठीक है दोस्तों, और सब में जो है आईटीआई और वन ईयर का अप्रेंटिस मांगा है। ठीक है दोस्तों, आते हैं, ये ऑनलाइन कब से चालू होगा? तो ये दोस्तों जो है आपका तीन अगस्त से जो है, तीन अगस्त से जो है, तीन आठ दो हज़ार बीस से जो है यह ऑनलाइन प्रक्रिया इसकी चालू हो जाएगी और इसका लास्ट डेट जो है दोस्तों वो पच्चीस आठ दो हज़ार बीस को है। फॉर्म जमा करने की अंतिम तिथि जो है पच्चीस आठ दो हज़ार बीस को है। ठीक है दोस्तों, आते हैं इसके विभिन्न पद के पदों को देख लीजिए। इसमें जो है, इसमें कितने कितने पोस्ट मांगे हैं और इसको इसमें देखिए, fitter, electrician, machinist, turner, welder सबके पद के बारे में दिया है। ठीक है दोस्तों, आते हैं आगे देखिए, इसमें जो है वेतन वगैरह के बारे में दिया है। तो इन सबों को बढ़िया से डिटेल से देखने और पढ़ने के लिए जो है एनसीएल के ऑफिशियल वेबसाइट पे जा कर के आप पीडीएफ डाउनलोड करके उसके बाद अच्छे से इसको पढ़ें। ठीक है दोस्तों, आते हैं देखते हैं इसमें आयु सीमा के बारे में। तो आयु सीमा जो इसमें है दोस्तों वो 18 से 30 साल जो है आयु सीमा रखी गई है इसमें। 18 से 30 साल, अगर आप 18 से 30 साल के हैं तो ये वैकेंसी, इस वैकेंसी में आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, और <clears throat> जो है निम्नलिखित श्रेणियों में जो है उम्र की जो छूट दी गई है वो जनरल कैटेगरी में कोई छूट नहीं दी गई है। ठीक है, और अनुसूचित जात के लिए जो है पाँच पाँच ईयर का जो है छूट दिया गया है। अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए जो है तीन वर्ष का दिया गया है। P W P W B D अनारक्षित के लिए दस साल का छूट दिया गया है। और पी डब्ल्यू बी डी अन्य पिछड़ा वर्ग नॉन क्रीमी लेयर केंद्रीय सूची के लिए तेरह साल के लिए तेरह साल का छूट दिया गया है दोस्तों। आते हैं अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति पी डब्ल्यू बी डी अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए पंद्रह साल का दिया गया। पूर्व सैनिक ई एस एम के लिए जो है वास्तविक अवधि प्लस तीन रक्षा सेवा में प्रदान की गई सेवा की वास्तविक अवधि प्लस तीन वर्ष जो है दोस्तों ये छूट दिया गया है उम्र के लिए। ठीक है, इसमें जो है फ़ीस जो है, फॉर्म का फ़ीस जो है, वो जनरल का फ़ीस जो है फॉर्म का, वो पाँच सौ रुपये जो है रखा गया है। ऑनलाइन फ़ीस जो है आपका ट्रांजैक्शन करना होगा। और अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजात पी डब्ल्यू बी डी पूर्व सैनिक विभागीय कर्मचारी, कोई शुल्क नहीं लगेगा इन लोगों का दोस्तों। इसको, इसका जब पीडीएफ आप लोग डाउनलोड करेंगे तो उसमें जो है सब डिटेल आपको दिया है और उसको अच्छे से पढ़ें और उसके बारे में समझें। ठीक है दोस्तों, इसमें देखिए आते हैं चयन प्रक्रिया किस आधार पर की जाएगी उसके बारे में देख लीजिए। तो न्यूनतम जो है योग्यता अंक के अनुसार लिखित परीक्षा उत्तीर्ण करना होगा आपको। ठीक है दोस्तों, और इसमें जो है क्वेश्चन क्या पूछे जाएँगे, सत्तर क्वेश्चन जो है आपके टेक्निकल रहेंगे, मतलब आपके ट्रेड थ्योरी सत्तर क्वेश्चन, इसमें सौ क्वेश्चन दोस्तों रहेंगे। ठीक है, इस पेपर में यह पेपर सौ अंकों का होगा। ठीक है, और जिसमें नब्बे मिनट का टाइम का अवधि रहेगा, जिसमें सत्तर क्वेश्चन ट्रेड थ्योरी से रहेंगे आपके, तीस क्वेश्चन नॉन टेक्निकल रहेगा। ठीक है दोस्तों, आते हैं आगे देखते हैं। हाँ, मेरिट सूची कट ऑफ के आधार पर कैसे क्या है इसमें देखते हैं। समस्त अधिसूचित पद जो है किस अनुसार जो है किया जाएगी, इसमें किस अनुसार जो है भर्ती प्रक्रिया की जाएगी आपका मेरिट के आधार पे। तो जितने अंक आप प्राप्त करते हैं पेपर में, तो सौ नंबर का पेपर रहेगा आपका, तो जनरल को जो है पचास नंबर लाना अनिवार्य है। ठीक है दोस्तों, और अनुसूचित, अनुसूचित जनजाति, पूर्व सैनिक, अन्य पिछड़ा वर्ग और नॉन क्रीमी लेयर पीडब्ल्यूबीडी के लिए चालीस अंक अनिवार्यता की गई है। ठीक है दोस्तों, आते हैं दूसरे टॉपिक पे देखते हैं। इसमें जो है दोस्तों कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है। ठीक है, एनसीएल जो है इसमें जो है कोई निगेटिव मार्किंग आपका नहीं रहेगा। ठीक है, इसको जो है पूरा पढ़ने के लिए पीडीएफ आप लोग डाउनलोड करेंगे एनसीएल के वेबसाइट पे जा करके, तो बढ़िया से आप इसके बारे में डिटेल पढ़ेंगे, नहीं तो वीडियो जो है ज़्यादा लंबा हो जाएगा। अधिक जानकारी के लिए देखिए दोस्तों यहाँ पे दिया है, इसकी वेबसाइट दिया है W W dot N C L पे जा कर के आप लोग W W dot N C L dot in पर जा कर के और चेक करें। ठीक है, उस पर जो है आपका सब दिया है। ठीक है, और भर तो आवेदन करने के लिए भी इसी साइट का हम प्रयोग करेंगे। ठीक है, आवेदन करने के लिए हम जो है इसी साइट से करेंगे, ठीक है। जो भर्ती हो fitter, electrician, turner, machinist, welder प्रशिक्षु के पदों की सीधी भर्ती है, ठीक है दोस्तों। यह जो है प्रक्रिया जो है ऑनलाइन पंजीकरण और फॉर्म जमा करने की प्रारंभिक तिथि, मतलब इस फॉर्म का जो है स्टार्टिंग जो डेट होगा फॉर्म का वो तीन आठ दो हज़ार बीस को अभी हम आगे बताए हैं कि तीन अगस्त को जो है, तीन अगस्त को यह चालू हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। और इसका लास्ट डेट जो है वो पच्चीस आठ, मतलब पच्चीस तारीख को जो है, पच्चीस अगस्त को जो है इसका लास्ट डेट रहेगा, ठीक है दोस्तों। ठीक है, इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। और प्लीज़ जो है दोस्तों मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें, ठीक है दोस्तों। आईटीआई स्टूडेंट के लिए बहुत ही खुशी की खबर है और आप मेहनत करते रहें, पढ़ाई करते रहें, ठीक है। धन्यवाद।